जैनगर के सद्ध डीहा में अग्याद चार चोर गन की नोग पर पत्ल पत्की को कबजी में लिकर हजार और रुपे सहित कई हजार के जेवरात ले उड़े घटना बीते राच साड़े साफ बजे की हैं मेली जानकारी के नुसार दुकान संचालग पंकज मोधी अपनी दुकान बंद कर रही रहा था कि पीचे से हतियार के साथ आकर के दुकान संचालक पंकर जमोधी को पीचे से धका देकर लहुनुहान किया यवा हतियार दिखा कर चछप पर लेकर रूम ले गया दुकान संचालक के धर्म पत्नी बवीता देवी रूम में थी जिसके बाद चोरों ने दोनों को बंधग बना लिया और दुकान संचालक का चेहरा चादर से ढख कर बवीता देवी के सर पर गन रख कर जान से मार देने की धम के दी जिसके बाद चोरों ने उसकी पत्नी की कान बाली, नाक का जेवर, लॉकेट, नगदी, पैसा लगए 70-80,000 पे लेकर चंपत हो गए पतादे के दुकान संचालक की पत्नी के साथ चोरों ने मार पीज भी की पतादे चले की चार चोर, छतर कुर एक साथ गए उसके बाद दो चोर उपर में पत्नी को बंदी बना कर रखा और दो चोर नीचे उतर कर दुकान में घस कर जो पैसा गला में रखा था लॉकर तोड कर चंपत हो गए, गटना की जानकारी मिलते ही ठाना प्रभारी रिश के सनहा धलवल के साथ आकर मामले की जानकारी लिए वानुसंधान में जुडगे, उन्होंने दूरभाश के माध्यम से जानकारी दी, मामले की छान बीन जारी है, बहुत जल चोरो को गिरफतार कर लिया जाएगा जैनेगर से पंडुकुमार पांडे के रिपोर्ट